Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान state quota counseling के लिए documents verification 3 जनवरी 2022 को होने हैं। इनमें एनआरआई कैंडिडेट, डिफेंस कैटेगरी के कैंडिडेट, पैरामिलिट्री कैंडिडेट्स, इसके अलावा जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं इनका documents verification होना है। इनके अलावा बाकी किसी भी कैंडिडेट्स का documents verification अभी नहीं होगा। उनका documents verification जो जिन बच्चों का admission हो जाएगा उनका documents verification seat allotment के बाद होगा। अभी जो documents verification हो रहा है मैं फिर से बता देता हूं, NRI candidate, PWD candidate, WDP candidate जो डिफेंस के हैं और डब्ल्यूपीपी कैंडिडेट जो पैरामिलिट्री के हैं उन्हीं का documents verification होना है 3 जनवरी 2022 को सुबह 9 बजे से। एक बार इनका हम प्रोग्राम देख लेते हैं तो इसमें नोटिस दे रखा है, इसमें जो documents verification होना है वो R U H S college of dental sciences जो सुभाष नगर टीबी हॉस्पिटल के पीछे है, यानी पानीपेच में है जयपुर में, वहां पर ये documents verification होगा और इन कैंडिडेट को फिजिकली तौर पर वहां पर प्रेजेंट होना होगा। तो इसमें जो एनआरआई कैंडिडेट हैं, सभी एनआरआई कैंडिडेट्स हैं जिनकी लिस्ट इसमें दे रखी है, उनको प्रेजेंट होना है। उनके जो संबंधित डॉक्यूमेंट्स हैं वो लेकर जाने हैं जो इंफॉर्मेशन बुकलेट में दे रखे हैं एनआरआई कैंडिडेट को। अभी मैं यहाँ पर बता देता हूं कि एनआरआई कैंडिडेट को जो शैक्षणिक डॉक्यूमेंट्स हैं उनके साथ-साथ में एक एम्बेसी सर्टिफिकेट लेके जाना है। इसके बाद में एक एफिडेट लेके जाना है जो एनआरआई कैंडिडेट द्वारा प्रिपेयर की जाती है, और इसके अलावा एक रिलेशनशिप सर्टिफिकेट लेकर जाना है। तो ये एनआरआई कैंडिडेट की कंडीशन में ये डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाने हैं। उसके बाद में जो डिफेंस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं वो ई एक्स एस वन से लेके ई एक्स एस फाइव तक के जो कैंडिडेट आते हैं वो कैंडिडेट को वहां प्रेजेंट होना है। लिस्ट इसमें दे रखी है, उस लिस्ट में आपका नाम है तो ही आपको documents verification के लिए जाना है। पैरामिलिट्री फोर्स की कंडीशन में प्रायोरिटी डब्ल्यू पी पी वन से लेके डब्ल्यू पी पी सिक्स तक के जो कैंडिडेट आते हैं, यानी कि जो रिटायर्ड कैंडिडेट हैं, उनको, अ, वहां जो उनके बच्चे हैं उनको वहां पर प्रेजेंट होना है 3 तारीख को। इसके बाद में, अ, जो डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी, डिफेंस कैंडिडेट को जो डॉक्यूमेंट्स की, अ, रिक्वायर्ड होगी वो डॉक्यूमेंट्स होंगे, सबसे पहले डिस्चार्ज बुक होगी, पीपीओ ऑर्डर होगा, उसके बाद में जो कल्याण सैनिक बोर्ड से परफॉर्मा बनवा रखा है, टू बी वाला वो परफॉर्मा आपको लेकर जाना है। तो ये तीन सर्टिफिकेट डिफेंस कैटेगरी कैंडिडेट को लेकर जाने हैं और पैरामिलिट्री कैंडिडेट को भी डिस्चार्ज बुक लेकर जानी है, पीपीओ ऑर्डर लेके जाना है और इसके बाद में उनके डिपार्टमेंट से जो टू बी का सर्टिफिकेट इश्यू किया गया है वो सर्टिफिकेट लेके जाना है। तो ये तीन टाइप के सर्टिफिकेट पैरामिलिट्री जो डब्ल्यूपीपी कैंडिडेट हैं उन कंडीशन में लेकर जाना है। इसके अलावा जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं उनको सारे डॉक्यूमेंट्स तो लेके जाने हैं, उनके टेंथ के, ट्वेल्थ की मार्कशीट वगैरह। इसके अलावा जो उनका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है जो बोर्ड ने इश्यू कर रखा है वो लेकर जाना है। तो ये तो हो गए डॉक्यूमेंट्स एनआरआई, डिफेंस, पैरामिलिट्री और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए। इसके बाद में हम इनकी एक बार लिस्ट देख लेते हैं। तो एनआरआई कैंडिडेट की जो लिस्ट है टोटल 865 कैंडिडेट्स हैं। इस लिस्ट में जो एनआरआई कैंडिडेट्स हैं अगर उनका नाम है उन्हीं को जाना है, उनके अलावा बाकी किसी कैंडिडेट को नहीं जाना है। इसके अलावा जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं वो 76 पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, लिस्ट में अपना नाम चेक कर लें। इसके बाद में डब्ल्यूडीपी जो कैंडिडेट हैं, डिफेंस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, 39 कैंडिडेट्स हैं, अगर लिस्ट में नाम है तभी वहां पर जाना है। जो 39 कैंडिडेट हैं ई एक्स एस वन से लेके ई एक्स एस फाइव तक के कैंडिडेट ही इसमें बुलाए गए हैं इस लिस्ट में। इसके बाद में जो डब्ल्यू पी पी कैंडिडेट हैं वो डब्ल्यू पी पी वाले कैंडिडेट 17 कैंडिडेट्स हैं। तो वो कैंडिडेट्स 17 कैंडिडेट डब्ल्यू पी पी वन से लेके डब्ल्यू पी पी सिक्स तक, यानी कि जो रिटायर्ड हैं उन उन कैंडिडेट्स के लिए ये लिस्ट है। लिस्ट में अपना नाम चेक कर लें। जो इनकी सीटें हैं वो आर्मी की 15 16 सीट्स हैं, 15 से 16 सीट्स mbbs की हैं, एक seat bds की है इसमें। इसके अलावा जो डब्ल्यूपीपी के पैरामिलिट्री के कैंडिडेट्स हैं उनकी जो सीटें हैं 5 से 6 seat mbbs की हैं और बाकी जो एनआरआई कैंडिडेट्स की और पीडब्ल्यूडी की हैं वो आप इसमें इंफॉर्मेशन बुलेटिन में देख सकते हैं कौन-कौन सी कॉलेज में कितनी कितनी सीटें हैं। तो ये एक इंफॉर्मेशन थी documents verification के लिए। अभी इसके बाद में जो राजस्थान स्टेट ने, राजस्थान स्टेट के लिए जिन कैंडिडेट ने अप्लाई किया है उनका एप्लीकेशन पार्ट टू का अभी प्रिंट होना स्टार्ट नहीं हुआ है। ये जल्दी ही पार्ट टू का प्रिंट स्टार्ट हो जाएगा application form का, और इसके बाद में जल्द ही प्रोविजनल मेरिट लिस्ट भी हमें देखने को मिलेगी। तो जैसे ये पार्ट टू का application form का प्रिंट स्टार्ट हो जाएगा और प्रोविजनल मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगी, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।